तो दोस्तों आज है ट्वेंटी थर्ड जून 2023। मार्केट में आज थोड़ा सा वॉलेटिलिटी के साथ थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिला, जहां पे निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया अठारह हजार छह सौ पैंसठ पॉइंट पे करीब 0.56% गिरावट के साथ। बट आज की डेट पे दोस्तों हर किसी की पोर्टफोलियो के अंदर बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। उदाहरण के रूप में मैं आपको बताता हूँ, मेरा पोर्टफोलियो आज एक परसेंट से ज़्यादा गिरावट में क्लोजिंग दिया। तो दोस्तों आपका पोर्टफोलियो कितना परसेंट आज ड्रॉप हुआ आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो अक्सर ये कमेंट पूछ रहा था कि लोग कि ऐसा कैसे हो गया, तो इसके पीछे जो रीज़न है कि ऐसे कुछ शेयर जो कि मिड कैप स्मॉल कैप में आता है, मतलब mid cap small cap segment पे आता है, उसका वेटेज हो सकता है कि आपके पोर्टफोलियो में ज़्यादा है और वहाँ पे आज की डेट पे मतलब mid cap segment small cap segment पे सबसे ज़्यादा गिरावट देखने के कारण आज बेसिकली मार्केट में सिर्फ आधा परसेंट गिरावट होने के बावजूद भी किसी किसी का पोर्टफोलियो डेढ़ परसेंट तो किसी का पोर्टफोलियो दो परसेंट, ढाई परसेंट, तीन परसेंट तक भी हमें गिरावट देखने को मिला। अब चलिए इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट, ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफ I D S का डेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, कल Market prediction. तो दोस्तों रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम देख लेते हैं कि मार्केट का एनालिस्ट का क्या कहना है कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट किस तरफ मूव कर सकता है। आज की डेट पे, कल की डेट पे, मतलब थर्सडे और फ्राइडे दोनों ही दिन बाजार में थोड़ा बहुत कमजोरी था। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल की तरफ से इसको कवर किया गया है। क्लियर कट मेंशन किया कि अगर निफ्टी फिफ्टी का पोजीशन अठारह हजार छह सौ छियासठ जोन के ऊपर सस्टेन कर जाता है यानी स्टेबल हो जाता है तो फर्दर ऊपर की तरफ मूव आ सकता है लगभग अठारह हजार सात सौ पचास से लेके अठारह हजार आठ सौ अट्ठासी, जो कि इसी ट्रेडिंग वीक पे बार बार वहां पे नाकाम रहा यानी रिजेक्ट हो रहा था। लोअर साइड की बात करें, देखिए कोई डिप सपोर्ट तो मेंशन नहीं किया, फिर भी अठारह हजार पाँच सौ पचास पे सबसे पहला सपोर्ट जोन, दूसरा सपोर्ट जोन है साढ़े अठारह हजार का लेवल। ये दोस्तों मेंशन किया है जो कि मार्केट के एनालिस्ट द्वारा। नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों काफ़ी बढ़िया न्यूज़ है। इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व में फिर से हमें जंप देखने को मिला, जो कि इस बार लगभग 2.35 बिलियन डॉलर इंक्रीज हुआ है और इंडिया का जो टोटल फॉरेक्स रिजर्व है बढ़ के हो चुका है पाँच सौ छियानवे बिलियन डॉलर, जो कि हर देश का दोस्तों फॉरेक्स रिजर्व होना जरूरी है और इंक्रीज होना भी जरूरी है, जो कि इकोनॉमिक ग्रोथ में बहुत ज़्यादा मदद करता है। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों थोड़ा सा गंभीर है, थोड़ा चिंताजनक अपडेट है, ये भी देख लीजिए। आज का लेटेस्ट अपडेट है सुबह का। Global steel production fall 5% in May. आज बेसिकली जो स्टील प्रोडक्शन का डेटा आउट हुआ है ग्लोबल, और उसके साथ साथ ये भी मेंशन किया कि इंडिया's आउटपुट रेट रेज 4%। तो बेसिकली ग्लोबल जहां पे 5% गिरावट हुआ, वही अगर हम बात करें इंडिया का जो आउटपुट है वो 4% के ऊपर हमें ग्रोथ देखने को मिला। और जिस वजह से बेसिकली आज हमने देखा स्टील सेक्टर में यानी मेटल सेक्टर में सबसे ज़्यादा गिरावट हुआ, जहां पे दूसरे सेक्टर 1% तो आधा परसेंट के आसपास गिरावट हुआ, बट मेटल सेक्टर आज की डेट में मोर देन 2% ड्रॉप के साथ क्लोजिंग दिया। जैसे कि आप देख सकते हो आर्टिकल्स न्यूज़ का, India has registered a 4.1% growth in its crude steel production at 11.2 metric ton amid One percent downfall in the global output at 161.6 metric ton, जहां पे दूसरे मतलब ओवरऑल अगर हम बात करें ग्लोबल में पाँच परसेंट के ऊपर हमें गिरावट देखने को मिला। इंडिया की बात करें चार परसेंट इंक्रीज देखने को मिला according to the World Steel Association. World Steel की तरफ से दोस्तों ये मेंशन किया। तो ये अपडेट थोड़ा बहुत गंभीर है क्योंकि अगर मेटल सेक्टर के अंदर फिर से ड्रॉप हुआ तो कहीं ना कहीं उसका इंपैक्ट आपको ऑल ओवर इंडस्ट्री के अंदर देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों आईटी सेक्टर के लिए बिल्कुल ही अच्छी नहीं है। यहाँ पे बेसिकली इन्फोसिस को टारगेट किया, बट एक्चुअली इन्फोसिस ने इसका इंपैक्ट आपको पूरा का पूरा आईटी सेक्टर के अंदर ही अपकमिंग मंथ पे जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि जैसे कि आपको मालूम है अभी जून का महीना चल रहा है और जून का महीना बहुत जल्द खत्म होगा, तो जुलाई की फर्स्ट या तो सेकंड वीक से ही जो बड़े आईटी कंपनीज है टीसीएस, इन्फोसिस का रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। तो जैसे कि आपको मालूम है लास्ट में आपके साथ शेयर किया था एसेंशियर जो कि वर्ल्ड का नंबर वन आईटी कंपनीज है उसका रिजल्ट आउट हुआ था और रिजल्ट दोस्तों एक्सपेक्टेशन से काफी बिलो परफॉर्म देखने को मिला। ना केवल बिलो परफॉर्म बल्कि नेक्स्ट क्वार्टर का जो रिजल्ट उसका जो फोरकास्ट आया था वहां पे भी दोस्तों थोड़ा बहुत ड्रॉप हो सकता है। तो जिस वजह से हमने देखा आज आईटी सेक्टर की जो बड़े स्टॉक्स है, चाहे टीसीएस की बात करें, इन्फोसिस की बात करें, विप्रो की बात करें, यहाँ पे भी इक्वली हमें ड्रॉप देखने को मिला। Infosys decline after weak guidance from Accenture fuel earning concern. तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इन्फोसिस नहीं बल्कि आप पूरा का पूरा आईटी सेक्टर को पकड़, पकड़ के रख सकते हो कि क्वार्टर वन का रिजल्ट भी, अ, यहाँ पे ड्रॉप हो सकता है, थोड़ा बहुत मार्जिन इश्यूज हो सकता है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट के अंदर भी आपको श्रिंक होता हुआ नजर आ सकता है। तो ये सारी चीज भी आपको दिमाग में जरूर होना चाहिए। अभी चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि ग्लोबल मार्केट में क्या चल रहा है। फिलहाल यूएस के अंदर समय हुआ है बारह बज के तैंतालीस minute. Dow Jones industrial average almost आधा ट्रेडिंग सेशन खत्म कर चुका है, लगभग 0.44% गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है। शुरू में हमने देखा एकदम से गैप डाउन ओपनिंग, उसके बाद लगातार ड्रॉप हुआ, उसके बाद थोड़ा-थोड़ा हमें फ्लैट, कभी-कभी थोड़ा बहुत रिकवरी भी देखने को मिला। अभी देखिए आधा ट्रेडिंग सेशन बाकी है, तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। ऊपर की तरफ यहाँ पे एकदम शार्प रिकवर भी दे सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी हमने देखा ऐसा भी हुआ है कि क्लोजिंग के एक घंटा पहले से एकदम से रिकवरी देखने को मिल गया। इनकेस अगर गिरावट हो गया तो उस केस में उसका इंपैक्ट आपको मंडे जब बाजार ओपन होगा जरूर वहां पे देखने को मिल सकता है। dow jones के बाद नैस्डैक की बात करें, नैस्डैक में भी थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिला, बट हाँ नैस्डैक में अच्छी बात यह है कि शुरू में ऑलमोस्ट हमने देखा था एक परसेंट से ज़्यादा ड्रॉप हो चुका था। अभी देखिए थोड़ा थोड़ा हमें रिकवरी देखने को मिला और at the same time Nasdaq trade कर रहा है लगभग 0.61% गिरावट के साथ। तो कल रात में हमने देखा कि नैस्डैक के अंदर काफ़ी शानदार रिकवरी हुआ था, अनफॉर्चुनेटली क्योंकि एसेंशियर का रिजल्ट भी कुछ इंप्रेस नहीं कर पाया मार्केट को, जिस वजह से आज आईटी सेक्टर के अंदर गिरावट देखने को मिला। अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि हमारे दो Indian IT stocks Wipro, Infosys क्या कर रहा है यूएस मार्केट के अंदर। तो आप देख सकते हो at the same time Wipro limited ADR जहां पे 0.86% गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है। ये गिरावट दोस्तों लगातार हमें देखने को मिला विप्रो लिमिटेड के एडीआर के अंदर। हाँ आज की डेट पे हो सकता है कि इंडियन विप्रो शेयर के अंदर कोई बहुत बड़ा गिरावट देखने को ना मिले कंपेयर करे इन्फोसिस या टीसीएस के साथ, बट हाँ विप्रो लिमिटेड का एडीआर वर्जन अभी लगभग 0.86% गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है।
सो, दोस्तों विप्रो जहां पे almost less than one percent drop के साथ ट्रेड कर रहा है। दूसरी ओर में अगर हम बात करें बिल्कुल ही अच्छी खबर नहीं है। इन्फोसिस लिमिटेड की शेयर होल्डर के लिए आज भी शेयर ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट के आसपास करेक्शन के साथ क्लोजिंग दिया। और अभी अभी हमने देखा भी न्यूज़ है कि जो एसेंशियर नाम का जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट आईटी कंपनी उसका परफॉर्मेंस खराब होने के कारण ओवरऑल जो सेक्टरल वाइज है वहाँ पे इंपैक्ट देखने को मिला। फिलहाल अगर हम बात करें at the same time 15.24 USD यानी one four sorry one point four two percent गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है। और सबको मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। कल दोस्तों सेम टाइम पे साढ़े दस की वीडियो में इन्फोसिस के ऊपर एक डिटेल वीडियो मैं लाऊंगा, वहां पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ कवर करेंगे। साथ ही साथ नेक्स्ट क्वार्टर का जो रिजल्ट का अपडेट भी मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। इस बार डिविडेंड देगा या नहीं देगा वो सारे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उस वीडियो में कवर करूंगा। तो रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को जरूर क्लिक करना। ओके, सो अभी बहुत सारे नेगेटिव अपडेट के बीच में कुछ पॉजिटिव अपडेट्स भी है, जैसे कि इंडिया का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक यानी HDFC bank limited का जो एडीआर वर्जन दोस्तों लगातार हमें रिकवरी देखने को मिला। देखिए इसके पीछे कोई बहुत बड़ा वजह तो नहीं है, हम सभी को मालूम है कि बहुत जल्दी एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक का यहाँ पे मर्जर होगा और काफ़ी वो काफ़ी नज़दीक आ चुका है। डेट डेट तो फिलहाल डिक्लेयर नहीं किया, बट होपफुल कि ये नेक्स्ट दो से तीन हफ्तों के भीतर हो जाएगा। तो जिस वजह से पहले से आपको प्राइस के अंदर एडजस्टमेंट देखने को मिला, चाहे मार्केट गिरे या ना गिरे डजेंट मैटर, यहाँ पे लगातार हमें रिकवरी देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो शुरू में इतना गैप डाउन ओपनिंग होने के बावजूद भी एकदम से शार्प रिकवरी देखने को मिला। अभी फिलहाल HDFC bank limited का जो एडीआर वर्जन है ऑलमोस्ट 0.41% तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। नेक्स्ट दोस्तों निफ्टी 50 फ्यूचर की बात करें आज, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया यानी अठारह हजार छह सौ पैंसठ पॉइंट पे। फिलहाल अगर बात करें फ्यूचर ट्रेड करें उसे थोड़ा सा ऊपर, मतलब कोई बहुत बड़ा तेजी तो नहीं, बट एक्चुअल में अगर आप इसको एडजस्ट करके देखोगे एक्चुअल में गिरावट ही देखने को मिला। मतलब नॉर्मल जो इंडेक्स है उससे फ्यूचर लगभग 50 से 60-70 पॉइंट ऊपर ही ट्रेड करते, तो उसके अकॉर्डिंग अगर आप कैलकुलेट करके देखोगे आज निफ्टी 50 जहाँ पे क्लोजिंग दिया just because Dow Jones Nasdaq अभी गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है, नेगेटिव में ट्रेड कर रहा है, जिस वजह से फ्यूचर के अंदर भी थोड़ा बहुत हमें कमजोरी या तो गिरावट देखने को मिला है। और एट द एंड दोस्तों लास्ट एंड फाइनल अपडेट आप सभी के लिए F I S D I S का डेटा जो लगातार हमने देखा एफ I S ने खरीदारी किया था, आज की डेट पे फिर से थोड़ा बहुत सेलिंग देखने को मिला। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर लिख के देता हूँ, अदरवाइज जो नंबर्स हैं काफ़ी छोटे अक्षर में लिखा है। तो आज डी I S ने भी सेल किया, एफ I S ने भी सेल किया। फिलहाल कोई बहुत बड़ा तो नंबर यहाँ पे सेल नहीं किया। डी I S ने टोटल छः सौ चौरासी करोड़ का शेयर सेल किया है और एफ I S ने आज टोटल 344 करोड़ का शेयर सेल किया। बाकी दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है कि कल परसों यानी सैटरडे संडे बाजार क्लोज रहेगा, तो कल दोस्तों जिस वजह से यहाँ पे जो Market prediction वाला वीडियो मैं अभी अपलोड नहीं करूँगा, तो फिलहाल रिक्वेस्ट करूँगा सबको चैनल के साथ जुड़े रहना, हर एक वीडियो को फॉलो जरूर करना। ऑलरेडी इस चैनल के ऊपर तीन इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लेना चैनल, चैनल पे विजिट करके। और कल दोस्तों इन्फोसिस के ऊपर वीडियो आएगा और नेक्स्ट डे संडे के दिन आपका Market prediction वाला वीडियो आएगा। तो फिलहाल इस वीडियो को यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।